हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो यार आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त अपडेट है। आप लोगों ने होप CCMT का काउंसलिंग ऑलरेडी आप लोग एनरोल्ड होंगे उसके अंदर, और कॉलेज जो है वो आप लोगों को फिल कर रहा होगा, मिल रहा होगा आपको कॉलेज डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बोला होगा। एक और चीज़ जो बार बार CCMT फील कर रहे थे कि आप लोग जो सर्टिफिकेट अप्लाई कर रखा था या जो सर्टिफिकेट अपलोड कर रहे थे वो आ, सब डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट में, अगर ईडब्ल्यूएस का भी सर्टिफिकेट है या फिर कोई date of birth correction certificate है, वो सबका सब डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट में होता था। तो यहाँ पर उन्होंने एक लेटेस्ट एक अपडेट दिया गया है। The format of the certificates has been uploaded under the certificate format. The candidate are advised to follow and prepare the certificates in the prescribed format only. जो उन्होंने एक फॉर्मेट दिया उसी फॉर्मेट के अंदर आपको सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। सर क्या है फॉर्मेट तो देख लेते हैं एक बार। ये दिखाई दे रहा होगा एक कॉलम है सर्टिफिकेट फॉर्मेट का। यहां जब आप जाओगे तो आपको दिखाई दे रहा होगा format for the course completion certificate. Course completion का मतलब to be issued by the official letter head of the institute और यूनिवर्सिटी का। ये लेटर हेड पे क्या क्या लिखना है, किस फॉर्मेट में लिखना है, ये सारी चीजें फॉर्मेट उन्होंने पहले से ही मेंशन करके दिया हुआ है कि इसी फॉर्मेट में आपको लिखना है। नाम होना चाहिए, रोल नंबर, अगर फाइनल ईयर में तो नो डाउट आपका कंप्लीट सर्टिफिकेट तो आया नहीं होगा, तो आपको एक कंप्लीशन सर्टिफिकेट का एक, एक आ, इसको बोल सकते हैं कंप्लीशन सर्टिफिकेट होता है, जो फॉर्मेट होती है जो कॉलेज एक इश्यू करके आपको देता है, ये इस फॉर्मेट में आपको अप्लाई करना है, जिसको आप बोनाफाइड बोलते हैं, राइट, बोनाफाइड सर्टिफिकेट। ओके, इसी के साथ खाली यही नहीं, सबसे ज़्यादा दिक्कत आ रही थी बच्चों को आ, आ, क्या कहते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर। तो यार format for the self declaration, अगर मान लीजिए अभी तो आपके पास नहीं है और आप सेल्फ डिक्लेयर आपको करने के लिए ये एक फॉर्मेट दिया गया है, इस फॉर्मेट के अंदर ही आपको जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनको इस फॉर्मेट के अंदर ही आपको देना होगा। इसमें लिखा हुआ है कि आप अपने आप को सर्टिफाई करते हो कि आपके पास पाँच आठ लाख से कम की आपकी फैमिली का इनकम है, पाँच एकड़ से ज़्यादा की आपके पास ज़मीन नहीं है, जिस रेजिडेंशियल एरिया में आप रहते हो वो hundred one thousand square feet से छोटा ही है, राइट, अब वो नहीं है, आपके पास कोई हंड्रेड स्क्वायर यार्ड से ऊपर का कोई प्लॉट नहीं है, right, two hundred square yard above area other than the notified municipalities में नहीं है, ये ये आप सर्टिफाई करते हो। तो ऑलरेडी आप जिस भी क्राइटेरिया के अंदर आते हो वो कौन कौन से सर्टिफिकेट आप अप्लाई कर रहे हो, उस सर्टिफिकेट का एक पहले से प्री डिफाइंड जो भी फॉर्मेट दे रखा उस फॉर्मेट को ही यूज़ करना है अपलोड करने के लिए। अभी तक भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बस अब इस डॉक्यूमेंट के जो करेक्शन है वो आप कर सकते हो, अभी भी अपलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। फॉर्मेट का ध्यान रखिएगा, फॉर्मेट गलत होने पर हो सकता है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए, तो थोड़ा सा बचना है। और जो प्री डिस्क्राइब जो पहले से ही बनाया गया फॉर्मेट, उसी फॉर्मेट में आपको फॉर्म फिल करना है दोस्तों, राइट। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ एक अपडेट थी, छोटा सी अपडेट है, पर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी या दूसरे कैटेगरी के बच्चों के लिए जो सर्टिफिकेट जिनको सबमिट कराना बहुत ज़रूरी है, जो फाइनल ईयर में है, उन सबको एक फॉर्मेट क्या होना चाहिए ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी था, और इसी वजह से ये अपडेट दिया गया आज के date. Thank you very much, जय हिंद दोस्तों।